दोस्तों, अगर आप बेडोल शरीर को बनाना चाहते हैं परफेक्ट और मोटापे से पाना चाहते हैं निजात, तो जानें सात काम की बातें। पहला, प्रायः कुछ लोग भोजन करके खूब पानी पिया करते हैं। भोजन के अंत में पानी पीना उचित नहीं, बल्कि एक डेढ़ घंटे बाद ही पानी पीना चाहिए। इससे पेट और कमर पर मोटापा नहीं चढ़ता। दूसरा, भूख से थोड़ा कम ही आहार लेना चाहिए। इससे पाचन ठीक होता है, पेट बड़ा नहीं होता और पेट में गैस नहीं बनती। गैस के तनाव से तनकर पेट बड़ा होने लगता है। तीसरा, भोजन में साग सब्जी, कच्चा सलाद और कच्ची हरी साग सब्जी की मात्रा अधिक और चपाती, चावल व आलू की मात्रा कम रखना चाहिए। चौथा, सप्ताह में एक दिन उपवास करना चाहिए। उपवास के दिन सिर्फ फल और दूध का ही सेवन करना चाहिए। पांचवा, प्रातः दो से तीन किलोमीटर तक घूमने के लिए जाया करें। छठवां, अगर आप मोटापा कम करना चाहते हैं तो भोजन में गेहूं के आटे की चपाती लेना बंद करके जौ और चने के आटे की चपाती लेना शुरू कर दें। इसका अनुपात 10 किलो चना और 2 किलो जौ, इन्हें मिलाकर पिसवा लें और इसी आटे की चपाती खाएं। इससे सिर्फ पेट और कमर ही नहीं, सारे शरीर का मोटापा कम हो जाएगा। सातवां, प्रातः एक गिलास ठंडे पानी में दो चम्मच शहद घोलकर पीने से भी कुछ दिनों में मोटापा कम होने लगता है। दुबले होने के लिए दूध और शुद्ध घी का सेवन करना बंद ना करें, वरना शरीर में कमजोरी, रूखापन, वात विकार, जोड़ों में दर्द, गैस ट्रबल आदि होने की शिकायतें पैदा होने लगेंगी। दोस्तों, अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह के नए नए video के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।